भगवान कृष्ण की भूमि Dwarka में आपका स्वागत है, जहां पौराणिक कथाएं और आध्यात्मिकता वास्तव में अद्वितीय अनुभव प्रदान करने के लिए मूल रूप से मिश्रित होती है। उससे पहले एक बात जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, काफ़ी लोग हमारे चैनल के वीडियो को देखते हैं, पसंद भी कर रहे हैं, पर सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। मेरी दिल से गुजारिश है कि सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें और बेल आइकॉन दबाना नहीं भूलना प्लीज़। और हाँ, इसको शेयर भी ज़रूर करें मेरे लिए। इस वीडियो में हम Dwarka में घूमने के लिए शीर्ष दस पर्यटन स्थलों की गिनती करेंगे। दसवें नंबर पर Dwarkanagri का नैसर्गिक सौंदर्य है। यह शहर गोमती नदी के तट पर स्थित है और अपने शांत वातावरण और सुरम्य परिदृश्य के लिए जाना जाता है। नौवें नंबर पर रुक्मिणी देवी का मंदिर है। भगवान कृष्ण की पत्नी को समर्पित यह मंदिर अपनी अनूठी वास्तुकला और जटिल नक्काशी के लिए जाना जाता है। नंबर आठ पर हमारे पास Gomti Ghat है, जहां तीर्थयात्री गोमती नदी के पवित्र जल में डुबकी लगाते हैं। घाट मंदिरों से घिरा हुआ है और आध्यात्मिक कायाकल्प चाहने वालों के लिए यह एक जरूरी यात्रा है। सातवें नंबर पर प्रतिष्ठित Dwarkadhish Mandir है। माना जाता है कि मंदिर 2500 साल पहले बनाया गया था और यह भगवान कृष्ण को समर्पित है। छह नंबर पर हमारे पास नागेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर है। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है और भारत के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। पांचवें नंबर पर बेट द्वारका है, जो Dwarka से 30 किलोमीटर दूर स्थित एक द्वीप है। इस द्वीप को भगवान कृष्ण का मूल निवास माना जाता है और इतिहास के शौकीनों और तीर्थयात्रियों को समान रूप से यहाँ आना चाहिए। नंबर चार पर हमारे पास Dwarkadhish Mandir के पास एक पहाड़ी पर स्थित Bhadkeshwar महादेव मंदिर है। मंदिर अरब सागर का मनमोहक दृश्य प्रस्तुत करता है और पर्यटकों और स्थानीय लोगों के लिए समान रूप से एक लोकप्रिय स्थान है। तीसरे नंबर पर ओखा है, जो Dwarka से 30 किलोमीटर दूर स्थित मछली पकड़ने का एक छोटा सा शहर है। यह शहर अपनी प्राकृतिक सुंदरता के लिए जाना जाता है और कुछ शांति और शांति चाहने वालों के लिए एक शानदार जगह है। नंबर दो पर हमारे पास Dwarka से 100 किलोमीटर दूर स्थित एक तटीय शहर पोरबंदर है। यह शहर महात्मा गांधी की जन्मस्थली होने के लिए प्रसिद्ध है और कई ऐतिहासिक स्थलों और मंदिरों का घर है। और अंत में नंबर एक पर हमारे पास Dwarka लाइट हाउस है। अरब सागर के किनारे स्थित लाइट हाउस समुद्र का शानदार दृश्य प्रस्तुत करता है और फोटोग्राफी के शौकीनों के लिए एक शानदार जगह है।
और Dwarka में घूमने के लिए शीर्ष दस पर्यटन स्थलों की हमारी सूची समाप्त होती है। आज ही अपनी यात्रा की योजना बनाएं और इस पवित्र शहर के जादू का अनुभव करें।